जय सीताराम। ओम तत्सत। राजा ययाति की कहानी। हमें अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए, ये तो हम सुनते हैं। परिवार में ऐसा संबंध होता है कि अगर कोई एक पुण्य का काम करे तो उसके फल सारे सदस्य भोगते हैं। राजा ययाति की कहानी यही दर्शाता है। राजा ययाति एक दिन काम भाव को प्राप्त होकर अपनी पत्नी देवयानी के अलावा किसी और को गर्भवती बना देते हैं। देवयानी ने यह बात शुक्राचार्य को बताया। शुक्राचार्य ने राजा ययाति को एक श्राप दे दिया। श्राप से छूटने के लिए वे अपने पुत्र पुरु के पास जाते हैं। पुरु यह कहता है, उत्तम शिचन्ति तं कुर्यात् प्रोक्तकारी तु मध्यम, अधमो श्रद्धा कुर्यात् कर्तुचरितं पितु। अर्थात पुत्र तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम, मध्यम और अधम। जो अपने पिता के कहे बिना कार्य कर दे, वे उत्तम पुत्र हैं। जो अपने पिता के कहने के बाद कार्य करें, वे मध्यम पुत्र हैं। जो अपने पिता के कहने के बाद अश्रद्धा से कार्य करे, वे अधम पुत्र हैं। जय सीताराम। ओम तत्सत।